Hello friends, Quarkus framework सीखने की सीरीज में आज हमारा इलेवेंथ लेक्चर है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है वो अभी हम इस वीडियो में जानेंगे, तो आप इसको ध्यान से देखना। और अगर आपने इससे पिछले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं आपको सबसे पहले उन वीडियोस को देखना रिकमेंड करूंगा, क्योंकि हम पिछले वाले वीडियोस से ही हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, क्योंकि ये एक पूरी की पूरी प्लेलिस्ट है, इसलिए आपको सबसे पहले पिछले वीडियोज़ को देखना चाहिए। तो चलिए हम जानते हैं कि ये क्या होता है MicroProfile Fault Tolerance. सपोज करो कि आपने देखा होगा कि हमने अपने पिछले प्रोजेक्ट में क्या किया था कि ये मेरा प्रोजेक्ट था जिसमें मैं काम कर रहा था, जिसका नाम मान लीजिए एबीसी है, और वहां पे हमने नाम दिया था इस प्रोजेक्ट का इंडिया वेदर। और ये इंडिया वेदर कॉल कर रहा था नासा के वेदर की एपीआई को, नासा वेदर एपीआई को। तो जैसे ही यहाँ से हमारा एंड यूजर था, ये हमारे प्रोजेक्ट के अंदर एक एपीआई को कॉल किया कि मुझे वेदर की इंफॉर्मेशन दे दो दुबई की, क्योंकि हमारे पास वेदर का डेटाबेस का एक्सेस नहीं है। तो हमने क्या किया कि अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंटरनली कॉल किया नासा के वेदर एपीआई को, और वहाँ पे हमने कहा कि हमें दुबई के वेदर की इंफॉर्मेशन भेज दो। उन्होंने भेजी, तो यहाँ से फिर हमने ये वेदर की इंफॉर्मेशन अपने एंड यूजर को रिटर्न कर दी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो ऐप है और हमारा जो प्रोजेक्ट है वो डिपेंड कर रहा है नासा की एपीआई पे या नासा के सर्वर पे। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि मान लीजिए कि हमने कहा कि हमें दुबई की इंफॉर्मेशन दे दो और नासा के सर्वर पे कुछ मेंटेनेंस का काम चल रहा है या फिर कुछ इश्यू आ गया है या ये सर्वर डाउन है, तो, तो इस केस में क्या होगा कि हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा और हमारा ऐप यहाँ पे रिक्वेस्ट करता रहेगा लेकिन ये कोई रिस्पॉन्स नहीं करेगा, तो एंड यूजर को कोई डेटा नहीं दिखेगा। तो ये क्या होगा कि एक बैड एक्सपीरियंस देगा हमारे यूजर्स को। तो इस केस में हम क्या करते हैं कि मान लीजिए कि हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर किसी दूसरे के सर्वर पे डिपेंड कर रहे हैं, तो इस केस में हमें क्या करना होता है कि हमें ये बताना होता है कि जब कभी भी अगर जिस सर्वर पे हम डिपेंड कर रहे हैं वो डाउन होता है तो उस केस में हम क्या दिखाएंगे अपने यूजर को, क्योंकि हम तो खुद मालिक नहीं है अपने पूरे प्रोजेक्ट को। अभी मैं आपको लिख के बताता हूँ कि हम करने क्या वाले हैं। तो हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर किसी दूसरे की एपीआई को कॉल कर रहे हैं या किसी दूसरे के प्रोजेक्ट पे डिपेंड कर रहे हैं, तो इस केस में क्या करेंगे कि मान लीजिए आपने एक कॉल किया मेथड, आपने यहाँ की एक एपीआई को कॉल किया गेट वेदर की, और इस एपीआई ने आपको रिस्पॉन्स दे दिया, लेकिन किसी वजह से जो ये सर्वर था ये डाउन है, या फिर इन्होंने अपना पाथ चेंज कर दिया, गेट वेदर की जगह इन्होंने अब नया पाथ रख दिया कि वेदर बाय कंट्री। हम इतनी देर कॉल कर रहे थे गेट वेदर स्लैश दुबई, अब इन्होंने अपनी एपीआई का पाथ चेंज कर दिया वेदर बाय कंट्री और स्लैश दुबई। तो इस केस में हमें क्या आउटपुट मिलेगा, 404 पेज नॉट फाउंड। क्यों? क्योंकि अब ये पेज एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो इस केस में क्या होगा कि हमें अपने प्रोजेक्ट को इस तरीके से robust बनाना है कि इन केस अगर कभी फेलियर भी आ जाए तो हमारे एंड यूजर को बैड एक्सपीरियंस ना हो, एक्सपीरियंस हमेशा रिच रहे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि मान लीजिए कि यहाँ हमारे पास यहाँ पे एक मेथड है गेट वेदर नाम का, और ये at the rate get type का मेथड है, और ये इंटरनली कॉल कर रहा है यहाँ पे नासा का method get weather by country, और ये नासा की एपीआई है, इनको कॉल कर रहा है। तो हमारा ये मेथड नासा की एपीआई को कॉल कर रहा है गेट वेदर बाय कंट्री को। तो किसी केस में अगर ये नासा की एपीआई रिस्पॉन्स ना दे पाए, या फिर अगर ये पाथ चेंज हो जाए, या एपीआई का पाथ अगर चेंज हो जाए, तो उस केस में हमें क्या होगा कि हमें एरर देखने को मिलेगी और ये सेम एरर अपने एंड यूजर को देखने को मिलेगी। तो इस केस में हम क्या करेंगे कि हम जो ये मेथड है इसके ऊपर एक एनोटेशन यूज में लेंगे एट द रेट Fallback, और इस Fallback annotation के अंदर हम एक चीज बताएंगे, Fallback मेथड, Fallback मेथड, और यहाँ पे हम लिखेंगे एक मेथड का नाम, सपोज करो एबीसी। तो अब क्या होगा कि हम इस मेथड के नीचे, सपोज ये एक मेथड है, इसके नीचे हम ये एबीसी नाम का मेथड बनाएंगे, ठीक है। अब क्या होगा कि जैसे ही हमारे पास किसी भी तरह की एक एरर आ जाती है, मान लीजिए एपीआई का पाथ चेंज हो गया या फिर ये एपीआई रेस्पॉन्ड नहीं कर रही है, तो उस केस में क्या होगा कि हमारा तुरंत ये Fallback मेथड चल जाएगा। और इस Fallback मेथड के अंदर हम क्या दिखा देंगे, कुछ भी दिखा सकते हैं, ऐप इज अंडर मेंटेनेंस, या जो भी हम मैसेज अपन दिखाना चाहते हैं वो दिखा सकते हैं। तो अब आप समझ गए होंगे कि ये एक बहुत ही कमाल का फीचर है और ये फीचर एग्जिस्ट होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आजकल हम काम करते हैं माइक्रो सर्विसेज पे। अगर मैं आपको बताऊं तो आजकल हम फॉलो करते हैं माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर को। अब माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर में हम क्या करते हैं कि हम अपने प्रोजेक्ट को छोटी-छोटी माइक्रो सर्विसेज में डिवाइड कर देते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारा एक बड़ा प्रोजेक्ट था, इसको मैंने चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब ये पार्ट किस चीज को हैंडल कर रहा है, ये यूजर्स को हैंडल कर रहा है, और ये पार्ट है वो चैट्स को हैंडल कर रहा है, और ये पार्ट है वो पोस्ट को हैंडल कर रहा है, और ये एड्स को हैंडल कर रहा है। तो हमने क्या किया कि हमने अपने बड़े प्रोजेक्ट को चार प्रोजेक्ट में डिवाइड किया, इसको अलग सर्वर पे डाल दिया, इसको अलग सर्वर पे, इसको अलग सर्वर पे, इसको अलग सर्वर पे। अब आप यहाँ पे ध्यान देंगे एक चीज कि हम जानते हैं कि हमारे पास जब यूजर तो हमारे पास एक क्रिएट हो गया, या दिन के अंदर हमारे पास मान लो सौ यूजर बनते हैं, लेकिन हमारे पास पोस्ट एक दिन के अंदर हम तकरीबन तकरीबन दस हजार पोस्ट अपलोड करते हैं। तो आप देख सकते हो कि हमारा पोस्ट वाला सर्वर पर ज्यादा लोड पड़ रहा है, इसी प्रकार से चैट वाले सर्वर पर भी ज्यादा लोड पड़ता है, बाकी इन दो सर्वर पे कम लोड पड़ता है। तो हम इसी तरीके से क्या करते हैं कि इसको कम रैम वाले सर्वर पे अपलोड कर देंगे, इसको भी कम पावर वाले सर्वर पे, और इन दोनों को ज्यादा पावर वाले सर्वर पे डिप्लॉय कर देंगे। तो अब इससे क्या होगा कि हमारे पूरे पूरे प्रोजेक्ट की परफॉर्मेंस क्या होती है कि बहुत शानदार रहती है। तो इसके बारे में हम अभी आगे और जानेंगे जब हम Quarkus के अंदर माइक्रो सर्विसेज बनाएंगे। तो अब इस केस में क्या होगा कि मान लीजिए कि कोई भी एक आदमी है वो एक पोस्ट करना चाहता है, ये मान लीजिए आदमी ये एक पोस्ट करना चाहता है, तो पोस्ट करने के लिए हमें सबसे पहले देखना पड़ेगा कि क्या वो एक वैलिड यूजर है कि नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम कॉल करेंगे यूजर्स की एपीआई को और उसका डेटा पास करेंगे। जैसे ही ये वैलिड यूजर होगा तब हम क्या करेंगे, उसको पोस्ट की एपीआई का एक्सेस दे देंगे। तो ये माइक्रो सर्विस क्या होती है कि आपस में इंटरनली कम्युनिकेट करती रहती है। तो चलिए ये तो होगी आगे की बातें। तो अभी हम जो हमने सीखा था कि हम किस तरीके से एक Fallback मेथड बना सकते हैं in case of any failure, और उस मेथड को कैसे एग्जीक्यूट कर सकते हैं वो चलिए हम जानते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा कि हमने अपने प्रोजेक्ट के अंदर, पिछले प्रोजेक्ट के अंदर हमने टीवी इमेज की एपीआई को कॉल किया था, ठीक है, हम उसी प्रोजेक्ट से कंटिन्यू करेंगे। तो अगर आपने वो प्रोजेक्ट नहीं देखा है तो आप इससे पिछले वाला वीडियो एट और नाइन्थ वीडियो देख लीजिए और तभी इस प्रोजेक्ट में मूव कीजिए, क्योंकि वो प्रोजेक्ट देखे बिना आपको इसका आइडिया नहीं लग पाएगा। तो चलिए मैं चलता हूँ अपने इंटेलिजे पे और करते हैं आज का प्रैक्टिकल शुरू। तो फ्रेंड्स मैं आ चुका हूँ मेरे पिछले वाले प्रोजेक्ट में, और आप देख सकते हो कि इस प्रोजेक्ट में हमने क्या किया था कि हमने एक टीवी सीरीज रिसोर्स नाम की एक रिसोर्स क्लास बनाई थी, जिसके अंदर हमने इस एपीआई को कॉल किया था। और ये एपीआई इंटरनली क्या कर रही थी, अगर मैं आपको दिखाऊं तो, तो ये कॉल कर रही थी प्रॉक्सी का get TV series by ID method. और अगर मैं इस मेथड में जाऊं तो आप देख सकते हो कि हम टीवी इमेज की एपीआई को कॉल कर रहे थे, ठीक है। और हमने क्या किया था कि ये मेथड हमें सोच की इंफॉर्मेशन रिटर्न कर रहा था। अब मैं आपको एक बार ये प्रोजेक्ट रन करके दिखा देता हूँ कि हमें आउटपुट में क्या मिला था। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि हमें अपने टर्मिनल पे जाना होगा और यहाँ पे कमांड टाइप करनी होगी mvn quarkus colon dev, और अब वेट करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा प्रोजेक्ट रन हो चुका है 8080 पोर्ट पे, और आपको याद होगा कि मैंने इस प्रोजेक्ट के अंदर स्वेगर यूआई को इनेबल कर रखा है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये रही मेरी pom dot X M L file, और अगर मैं इसमें नीचे जाऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये मेरे पास स्वेगर यूआई का एक्सटेंशन ऐड है। तो चलिए हम अपने ब्राउज़र पे चलते हैं और इस प्रोजेक्ट को एक्सेस करते हैं। यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ local host eight zero eight zero slash Q slash Swagger UI. तो ये हमारा पेज ओपन हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ पे इस वाली एपीआई को टेस्ट करूँ टीवी सीरीज स्लैश आईडी वाली को, तो यहाँ पे ट्राई आउट पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे कोई भी एक आईडी पास कीजिए, मान लीजिए 120 पास करता हूँ मैं। अगर एग्जीक्यूट करता हूँ इसको तो आप देख सकते हो हमें आउटपुट में 120 वाले टीवी सीरीज की इंफॉर्मेशन मिल चुकी है। इसका मतलब हमारी एपीआई काम कर रही है। और अगर मैं आपको इस एपीआई को भी टेस्ट करके बताऊं तो यहाँ पे आप पास कीजिए L O R E N, execute कीजिए, क्या हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है क्या? ओके ओके, लोरेन नाम के पर्सन की सारी इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ चुकी है, उसकी कौन कौन सी टीवी सीरीज थी या जो भी थी। तो इसका मतलब अभी हमारी ये दोनों एपीआई काम कर रही है। अब मैं अगर इसमें एक थोड़ा सा चेंज करता हूँ, वो चेंज क्या है, अब आप देखिए, मान लीजिए कि मैं यहाँ पे ये एपीआई थी सोच, मैं यहाँ पे कुछ और लिख देता हूँ, ठीक है। तो अब क्योंकि ये एपीआई एग्जिस्ट नहीं करती है तो इस केस में हमें आउटपुट में क्या आना चाहिए वो एक बार देखते हैं। तो चलिए मैं इस एपीआई को दोबारा से एग्जीक्यूट करता हूँ। हमें प्रोजेक्ट दोबारा रन करने की ज़रूरत है नहीं। तो अगर मैं इसको एग्जीक्यूट करूँ तो क्या आउटपुट में आता है, तो ये आ गया, एरर आ गई हमारे पास। एरर क्या आ गई, नॉट फाउंड आ गई। और अगर मैं यहाँ से एक्सेस करूँ local host slash eight zero eight zero slash सोच क्या है, आईडी पाथ क्या है, ये वाला, इसको मैं अगर अपने ब्राउज़र से डायरेक्टली कॉल करता हूँ तो मेरे पास क्या आउटपुट में आता है, ये आउटपुट में आ गया, this local page can not be found. And इस केस में हम क्या करेंगे, हम अपने चलते हैं रिसोर्स पे, जहाँ पे हम इस मेथड को कॉल कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो हम यहाँ पे इस मेथड को कॉल कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको एक एनोटेशन यूज में लेना है, एट द रेट fallback. अब आप देख सकते हो ये एनोटेशन हमें सजेस्ट नहीं कर रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमें इसके लिए एक एक्सटेंशन ऐड करना पड़ेगा, जो कि मैं आपको बताना भूल गया था। तो चलिए हम इसके लिए एक्सटेंशन ऐड करते हैं। वो एक्सटेंशन कौन सा है वो सबसे पहले हम देखते हैं। तो उसके लिए हम अपने टर्मिनल पे जाते हैं, यहाँ पे प्लस पे करते हैं और एक और नया टर्मिनल ओपन करते हैं और यहाँ पे हम सारे सारे एक्सटेंशन की लिस्ट ओपन कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने आपको कमांड बताई थी M V N Quarkus colon list hyphen extensions. ये हमारे पास सारे सारे एक्सटेंशंस की लिस्ट आ गई है। अब हमें कौन सा एक्सटेंशन ऐड करना है, वो है ये Quarkus स्मॉल आर आई, ये वाला Quarkus small R I fault tolerance. तो चलिए इसको ऐड करते हैं। तो उसके लिए मैं इसका नाम कॉपी कर लेता हूँ। नए एक्सटेंशन को ऐड करने का मल्टीपल तरीके हैं, तो मैंने आपको एक कमांड तो कई बार बता दी है, तो आज हम चलिए डायरेक्ट यहीं से ऐड कर लेते हैं अपनी pom dot X M L file में। उसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसको डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पे मैं ये चेंज कर देता हूँ। ये मैंने चेंज किया और मैं इसको सिंक कर लेता हूँ। अब क्या करेगा कि ये इस एक्सटेंशन की जितनी भी डिपेंडेंसी है उन सारों को डाउनलोड करेगा। तब तक हम वेट करते हैं। तो हमारी डिपेंडेंसी डाउनलोड हो चुकी है। अब अगर मैं टीवी रिसोर्स वाले में जाता हूँ, मैं दोबारा से यहाँ पे लिखता हूँ Fallback, तो आप देख सकते हो ये हमें सजेस्ट कर रहा है। तो आपको ये वाला Fallback इंपोर्ट कर लेना है और यहाँ पे लिखना है आपको Fallback मेथड, और यहाँ पे आप Fallback मेथड बता दीजिए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ get TV series by ID fallback. अब ये मुझे एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि ये मेथड एग्जिस्ट नहीं करता है। तो यहाँ पे चलिए हम ये मेथड बना लेते हैं। तो इस मेथड को बनाने के लिए आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, जिस मेथड के लिए आप Fallback मेथड बना रहे हो, आप दोबारा सुनिए कि जिस मेथड के लिए आप Fallback मेथड डिफाइन कर रहे हो तो उस Fallback मेथड का सिग्नेचर भी इसके जैसा ही होना चाहिए। तो मैं इसी को एक बार कॉपी करता हूँ, यहाँ पे मैंने पेस्ट किया और इस मेथड का मैं नाम लिख देता हूँ गेट Fallback बाय आईडी, और यहाँ से आपको at the rate param annotation ये हटा देना है, क्योंकि ये annotations तो हम यूआरएल से डेटा को गेट करने के लिए लेते हैं, तो इसको आप हटा दीजिए। तो मैंने क्या किया कि ये मेथड, इस मेथड के लिए मैं Fallback मेथड डिफाइन कर रहा हूँ, तो ये रिटर्न क्या कर रहा है, टीवी सीरीज, तो रिटर्न टीवी सीरीज कर रहा है, और ये आर्ग्यूमेंट में क्या ले रहा है, एक आईडी ले रहा है। तो यहाँ पे मैंने एक आईडी पास कर दी। अब यहाँ पे मैं कुछ भी रिटर्न कर सकता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए मैंने सिंपल एम्प्टी ऑब्जेक्ट रिटर्न कर दिया, लाइक यहाँ पे मैंने रिटर्न कर दिया न्यू टीवी सीरीज। ओके, अब अगर मैं इस प्रोजेक्ट को दोबारा से रन करता हूँ, वैसे मुझे रन करने की ज़रूरत नहीं है, तो चलिए मैं इसको रिलोड करता हूँ और देखते हैं हमें क्या आउटपुट मिलता है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको अब रिफ्रेश करता हूँ तो फ्रेंड्स हमें ये एरर आ रही है। तो ये एरर क्यों आ रही है, क्योंकि हमने एक नई डिपेंडेंसी ऐड की है, तो उसके लिए शायद हमें अपने प्रोजेक्ट को रीस्टार्ट करना होगा। तो इसके लिए मैं अपने प्रोजेक्ट को दोबारा से स्टार्ट करता हूँ।
अगर आप किसी फाइल्स में चेंज करते हो, Java फाइल्स में, एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज में, तो इस केस में आपको नहीं रीलोड करना पड़ेगा। लेकिन जब आप एक नई डिपेंडेंसी ऐड करते हो तो शायद हो सकता है कि हमें प्रोजेक्ट को दोबारा से स्टार्ट करना पड़े। तो चलिए देखते हैं अगर दोबारा स्टार्ट करने से एरर सॉल्व होती है या नहीं होती है। तो ये हमारा प्रोजेक्ट दोबारा रिस्टार्ट हो चुका है। अब हम देखते हैं, अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो कि हमें एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट मिल चुका है। इसका मतलब हमारा ये मेथड सही से काम कर रहा है। और अगर मैं आपको इसको सही से दिखाऊं तो जनरली मैंने आपको बताया कि हम एपीआई के अंदर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं रिटर्न करते हैं, हम यहाँ पे रिस्पॉन्स रिटर्न करते हैं, रिस्पॉन्स का ऑब्जेक्ट। यहाँ पे मैं लिखता हूँ रिस्पॉन्स और इस पूरे डेटा को मैं रिस्पॉन्स ऑब्जेक्ट में रेप कर देता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ रिस्पॉन्स डॉट ओके और यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉट बिल्ड। अगर हमारे पास डेटा मिलता है तो हम क्या कर रहे हैं, रिस्पॉन्स क्लास के अंदर अपना डेटा अपेंड करके भेज रहे हैं। और अगर हमारे पास रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो उस केस में हम क्या करेंगे, हम रिस्पॉन्स के अंदर एक मैसेज भेज देंगे, क्या, साइट इज अंडर मेंटेनेंस। और मेंटेनेंस की स्पेलिंग गलत है क्या? और अब देखते हैं कि हमें ये मैसेज मिलता है कि नहीं मिलता है। एक बार मैं इसको सही करके दिखाता हूँ। अगर इसको मैं क्लोज करता हूँ, अगर मैं इस एपीआई को सही कर देता हूँ तो इसको अगर हम रिफ्रेश करते हैं तो हमें आउटपुट में मिलना चाहिए। आप देख सकते हो हमें आउटपुट में एक्चुअल रिस्पॉन्स मिल चुका है। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं तो हमें एक्चुअल रिस्पॉन्स मिल चुका है। लेकिन अगर मैं इस पाथ को कुछ गलत कर देता हूं या ये पाथ चेंज हो जाता है तो अब हम अगर देखें इसको तो अब हमें मैसेज दिखना चाहिए साइट इज अंडर मेंटेनेंस। तो ये आ गया साइट इज अंडर मेंटेनेंस। तो आपने कितने गजब तरीके से अपनी एरर्स को हैंडल कर लिया है। और ये एक प्रोजेक्ट के अंदर मेन चीज़ होती है कि हम कभी भी अपने एंड यूज़र को एरर नहीं दिखाते हैं, वरना उसका एक्सपीरियंस बहुत बेकार होता है। वो ये सोचता है कि साइट डाउन हो चुकी है और वो दूसरी साइट पे मूव होने की ट्राई करता है। तो इस केस में आपने को ये एरर दिखानी है। तो आप हर एक मेथड के लिए इस तरीके से Fallback मेथड बना सकते हैं। ये तो था इसका पार्ट वन। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, मान लीजिए कि हमारी जो टीवी इमेज वाली एपीआई है वो रेस्पॉन्स तो रिटर्न कर रही है लेकिन वो टाइम बहुत ज़्यादा ले रही है। मान लीजिए उसको यूजुअली टाइम लेना चाहिए पाँच सेकंड का, लेकिन वो टाइम ले रही है कभी वन मिनट कभी टू मिनट। तो उस केस में क्योंकि यूज़र को फिर वो लोडिंग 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 दिखेगा, तो हम ये नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि जैसे ही तीस सेकंड का टाइम जाए और अगर हमें रिस्पॉन्स ना मिले तो हम यूज़र को कुछ मैसेज दिखा देंगे कि your internet connection is slow या जो भी हो। या फिर हम क्या करेंगे कि हमने देख लिया कि तीस सेकंड में रिस्पॉन्स नहीं आया तो हम रिक्वेस्ट दोबारा भेजेंगे, और फिर भी तीस सेकंड में रिस्पॉन्स नहीं आया तो हम एक बार और रिक्वेस्ट भेजेंगे। अगर तीन बार रिक्वेस्ट भेजने के बाद भी रिस्पॉन्स नहीं आता है तब हम समझ लेंगे कि आगे कुछ ना कुछ गड़बड़ है और हम यूजर को Fallback मेथड एग्जीक्यूट करा के कुछ ना कुछ रिस्पॉन्स दिखा देंगे। तो ये कई सारी चीज़ें होती है जिनको हम Fault Tolerance कहते हैं। तो चलिए हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और अपने कमेंट लिखिए।